एकादशी पर यूँ तो भगवान विष्णु के पूजा और व्रत का विधान है, लेकिन फागुन मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को Rangbhari Ekadashi या आमलकी एकादशी के नाम से भी जाना जाता है। इस एकादशी पर भगवान विष्णु के साथ भगवान शिव के पूजा का भी खास महत्व है और काशी में इससे जुड़ी पुरानी परंपरा भी है। मान्यताओं के मुताबिक बाबा विश्वनाथ इस दिन ससुराल जाते हैं और माता पार्वती का गौना कराकर उन्हें कैलाश ले जाते हैं। इस दौरान पूरी काशी Holi के रंग से सराबोर हो जाती है। बाबा के भक्त भगवान शिव और माता पार्वती के साथ जमकर Holi खेलते हैं। बनारस की गलियों में Holi का ये रंग अद्भुत और अनोखा होता है। काशी के विद्वान पंडित संजय उपाध्याय ने बताया कि साल में सिर्फ एक ही एकादशी ऐसी है जो भगवान शिव और विष्णु दोनों को समर्पित है। इस दिन पूजन और व्रत से भगवान शिव के साथ भगवान विष्णु का आशीर्वाद भी भक्तों को मिलता है। धार्मिक मान्यताओं के मुताबिक इस दिन ही भगवान शिव पहली बार काशी आए थे।
ये Rangbhari Ekadashi के नाम से जाना जाता है। यह एकादशी जो है फाल्गुन शुक्ल पक्ष की एकादशी तीन तारीख को, तीन मार्च को ये है, शुक्रवार को। इसको आमलकी एकादशी के भी नाम से जाना जाता है। इस दिन आंवले के वृक्ष के नीचे भगवान विष्णु की पूजा की जाती है और इसी दिन आमलकी एकादशी के दिन ही भगवान शिव का श्रृंगार किया जाता है। ऐसी मान्यता है कि भगवान शिव ने आज ही माँ गौरा के साथ जो है उन्होंने गौना किया हुआ था, इसलिए रंग और गुलाल उड़ा करके उनका स्वागत किया जाता है काशी में। काशी में प्रथम उनका आगमन हुआ था और नगर भ्रमण उन्होंने माँ गौरा के साथ किया था, इसलिए इसको जो है Rangbhari Ekadashi के नाम से जाना जाता है। यह एकादशी एक ऐसी एकादशी है जो भगवान शिव और विष्णु दोनों को समर्पित है। और हमारे शास्त्र में कहा भी गया कि हरिहर विमुख धर्म नहीं भाई, तो हरि और हर दोनों की पूजा करने का इसमें विशेष महत्व है। जय गणेश।